आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे अक्टूबर ट्वेल्थ की Bank Nifty का क्या प्लान होना चाहिए आपका। आरबीआई की बहुत अच्छी न्यूज आई है, उन्होंने लीडर की तरह से काम किया है आगे स्टॉक मार्केट को बढ़ाने के लिए, साथ में इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए भी, तो हम उनकी बहुत प्रशंसा करते हैं। अब चलकर देखते हैं कि इस न्यूज के बाद जैसे मार्केट में अच्छा मोमेंटम आया है फ्राइडे को, क्या ये मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा कि यहां से कुछ थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग लगती है। कुछ फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे जिसके बेसिस पर टेक्निकल चार्ट्स को देखकर बताएंगे कि आगे की क्या रुख बन सकता है बेस्ड ऑन प्रीवियस हिस्ट्री, और कुछ की इंफॉर्मेशन देंगे जिसके थ्रू आप थोड़ा सा अपना हिसाब से काम सोच सकते हैं और आपको पता लगेगा कि आगे आने वाले टाइम के लिए क्या हो सकता है इसका व्यू। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले इसके चार्ट से। यहां पर हम जो पहले चार्ट देखेंगे वो स्पॉट के चार्ट देखेंगे, निफ्टी Bank Nifty के स्पॉट के चार्जेस। तो सितंबर की सीरीज जैसे एक नेगेटिव नोट पे शुरू हुई थी और खत्म भी पूरे आखिर में लो लेवल पर हुई है, वैसी ही उम्मीद अक्टूबर सीरीज की थी और हमने अपने चैनल पर इसको पहले भी बताया था कि ये यहां से ऊपर जाएगा। तो देखिए इसका जो पॉइंट है जो आपको क्लियर कट यहां से मिल गया, तब क्लोज होते होते करीब करीब 21,000 के आसपास आप इसको मान सकते हैं। 21,000 के आसपास अगर आपने इसको खरीदा है तो अभी आपका 23,800 के आसपास आ गया है। महज दो हफ्तों में आपको करीब करीब 2800 पॉइंट का प्रॉफिट मिला है। तो ये लाजमी चीज बनती है दोस्तों कि अभी यहाँ पर थोड़ा सा आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए अपना, चाहे एटलीस्ट 50% क्वांटिटी को अपना फ्यूचर की स्क्वायर ऑफ कर लीजिए, पर यहाँ पर थोड़ा सा सलाह करेंगे कि प्रॉफिट बुक करना एक अच्छा हेल्दी हैबिट है। रेगुलर टाइम इंटरवल पर आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। अभी सीरीज पूरी बाकी है, हो सकता है आगे थोड़ा सा करेक्शन हो इसमें और फिर ऊपर चले, पर हम उम्मीद ये भी कर रहे हैं कि अक्टूबर में हो सकता है सितंबर का पीक भी निकल जाए। पर जैसा भी होगा उसके बेसिस पर आप पहले कुछ प्रॉफिट बुक कर लीजिए, क्योंकि अब पीक आने में ज़्यादा दूर नहीं है, 1000 पॉइंट का डिफरेंस है और यहाँ से हो सकता है अगर गिरेगा तो आपके 1000 पॉइंट का प्रॉफिट लॉस में हो जाएगा कन्वर्ट, वो आपको प्रॉफिट जब तक प्रॉफिट बुक ना किया जाए वो प्रॉफिट नहीं माना जाएगा। तो इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इसका, ये हमारी सलाह है आपको। अब अगर सुपर ट्रेंड की बेसिस पर देखा जाए तो सुपर ट्रेंड ने क्लियर कट एक बाय सिग्नल दिया है पिछले 5 दिनों से, जो आगे मोमेंटम कंटिन्यू रखेगा हमारे हिसाब से। वहीं पे अगर एलिगेटर इंडिकेटर देखें तो वो भी सारे के सारे सिग्नल आपको यहाँ पर बाई मोमेंटम दिखा रहे हैं। प्राइस जो है तीनों कलर से ऊपर है, तो ये एक बहुत अच्छा बुलिश साइन होता है। अब अगर कुछ बेसिक चीजों का पता लगाया जाए देखिए तो अक्टूबर 9 को बहुत तेज बुलिश पैटर्न रहा था। बैल पूरी तरह से जोर में थे और उन्होंने अपना बल पूरा आजमाया और बियर्स जो थे वो दुम दबाकर भाग गए वहां से। तो ये बहुत अच्छा दिन था उसके लिए। अब टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पर जितना हमने किया है, आगे का मोमेंटम अभी भी पॉजिटिव लगने की चांस है, पर कुछ पैरामीटर पर शायद ये ओवर बोर्ड जोन में आ गया है, जैसे कि ये पैरामीटर हम लोग बुलिंजर बैंड से पता लगा सकते हैं कि कहाँ पे आगे की क्या प्रक्रिया होगी और क्या उसका आगे फिर रिएक्शन हो सकता है। तो दोस्तों हमारे सिस्टम के मुताबिक और हमारे एक्सपीरियंस के मुताबिक हो सकता है मंडे को थोड़ा सा और ऊपर जाने की कोशिश करे और उसके बाद फिर वो नीचे आए। नीचे का टारगेट इसका करीब करीब 22,500 के आसपास रहेगा। तो आप अपनी ट्रेड को थोड़ा सावधानी से कीजिएगा मंडे को। हो सकता है मंडे को ही करेक्शन आए या हो सकता है ट्यूसडे को करेक्शन आना शुरू हो। तो इसको आप ध्यान रखना, ये इससे आपको हेल्प मिलेगी आगे अपने पोर्टफोलियो को मैनेज करने के लिए। प्रॉफिट को जब तक घर पे ना आए तब तक प्रॉफिट मत समझिए, पेपर पे प्रॉफिट प्रॉफिट नहीं होता है। अब यहां पर अगर हम देखें मैकडी के बेसिस पर, तो मैकडी ने भी क्लियर कट बाय सिग्नल दिखाया है। यहां से देखिए अक्टूबर सेकंड से इसने फर्स्ट अक्टूबर से इनफैक्ट सॉरी एक बाय सिग्नल जनरेट किया था और कंटिन्यूअस मोमेंटम ऊपर जा रहा है, गैप बढ़ता जा रहा है। तो सारे टेक्निकल पैरामीटर पर निफ्टी स्पॉट को देखें तो ये एक बुलिश पैटर्न बना रहा है। दोस्तों हम लोग निफ्टी और Bank Nifty की इंट्राडे की एक्टिव ट्रेड करते हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन में। अगर आप इस सर्विस में इंटरेस्टेड है तो हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। Eight thousand rupees per month charges हैं और ये प्रॉबेबली आपको फर्स्ट वीक ऑफ मंथ में ही आपको ये फीस ऑलमोस्ट आपके प्रॉफिट में मिल जाएगी वापस। तो इसलिए अगर आप चाहिए तो प्लीज़ हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Will be more than happy to help you and support you for this activity. अब चलकर अगर हम देखें आगे की क्या प्रक्रिया हो सकती है, प्लीज कंसल्ट ए फाइनेंशियल एडवाइजर। तो हम तीन की इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, पहले दो इंफॉर्मेशन बताते हैं, उसके बाद फिर आगे चलेंगे। तो सबसे पहले आरबीआई, आरबीआई ने जो अनाउंसमेंट किया है कि उन्होंने रियलिटी सेक्टर को, हाउस लोन्स को एक स्पेशल कैटेगरी में बनाया है, जिसके चलते हुए आगे ये पॉजिटिव मोमेंटम रखेगा। तो स्पेशल प्रिविलेज देने के बाद में जितने भी एनबीएफसीज हैं और बैंक्स हैं उन्होंने काफ़ी तेज़ी दिखाई थी दोपहर के बाद। तो 11 बजे के बाद सब में एकदम एक तूफान सा आ गया था और काफ़ी ऊपर तक चल के गए थे, LIC, housing finance and so on. तो सारे के सारे बहुत अच्छा व्यू रहा है। अब इससे हमने क्या लेसन लर्न किया दोस्तों, तो देखिए एक चीज़ समझिए, RBI has a lot of power. आप कभी भी आरबीआई के अगेंस्ट फाइट मत करना कभी भी मार्केट में। अगर आरबीआई ने कोई पॉजिटिव मोमेंटम न्यूज़ सुनाई है तो वो बैंकिंग सेक्टर को बहुत पॉजिटिव लेके जाएगी, सॉरी बात दैट, ऊपर ऊपर लेके जाएगी बहुत पॉजिटिवली। तो इसके चलते हुए ये आपको ध्यान रखना है कि आरबीआई की एक इशारे पर पूरा मार्केट ऊपर जा सकता है या नीचे जा सकता है, तो आपको बहुत सावधानी से काम करना है। जिस दिन आरबीआई की पॉलिसी हो उस दिन मॉर्निंग हाफ को ट्रेड अवॉइड कीजिए। जब पॉलिसी आ जाए समझ के उसको, बूझ के उसको, उसके बाद ट्रेड कीजिएगा।
अब तीन की फैक्टर हैं जो अगले हफ्ते को ड्राइव करेंगे आपके नेक्स्ट वीक के मार्केट, पर्टिकुलरली Bank Nifty के साथ में। तो सबसे पहला जो आरबीआई की पॉलिसी है, इसका मोमेंटम मंडे को हो सकता है थोड़ा कंटिन्यू रहे, इसलिए बोला है कि मंडे को हो सकता है थोड़ा और ऊपर जाए और फिर वहां से करेक्शन दिखाए, या तो मंडे के आफ्टरनून में या फिर ट्यूसडे की मॉर्निंग में। और इसके साथ में जो बैंकिंग सेक्टर की मोमेंटम चला है वो अभी डल नहीं होगा, हो सकता है थोड़ा पॉज ले और उसके बाद फिर ये तेजी रुख दिखाए और आगे चलकर बहुत तेज बन जाए, तो उसको थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है। Banking sector is going to be the leader probably for the next bull run. और अभी जितना कुछ पैरामीटर के बेसिस पर यहाँ ओवरबोर्ड जोन लग रहा है, तो आपको एक कंसोलिडेशन फेज की सलाह दी जा रही है कि हो सकता है आने वाले हफ्ते में थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो, जिससे आपको नए एंट्री की अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी दोबारा से, अगर आप इसमें लॉन्ग जाना चाहते हैं किसी भी बैंकिंग सेक्टर में, अगर आपने शॉर्ट टर्म की ट्रेडिंग की हुई है तो उसके रेफरेंस में ये बात कर रहे हैं। दोस्तों, हमारा tradeplan अक्टूबर ट्वेल्थ की पोजिशनल के बेसिस पर कोई tradeplan नहीं था, हमने कोई पोजीशन कैरी फॉरवर्ड नहीं की। उसके मेन रीजन ये थे कि इंटरनेशनल मार्केट मिक्स सिग्नल दिखा रहे थे और हमारे कोरोना केसेस अभी भी तेज हैं और यूके में इनफैक्ट कोरोना केसेस तो सेकंड पीक आ गया है और फ्रांस में और जर्मनी में, तो उसके चलते हुए वी वर नॉट कंफर्टेबल। और साथ में इंडिया और चाइना की टेंशन भी, बॉर्डर टेंशन भी मॉडरेट है, तो इसके चलते हुए हमने कोई पोजीशन लेके जाना ठीक नहीं समझा है। पर हम एक्टिवली इंट्राडे पोजीशन रखते हैं, वो हम आपको बताते हैं हमने क्या क्या सलाह रहेगी आपकी आगे आने वाले दिन के लिए। तो अब जो लेवल बताएंगे, क्योंकि आप ट्रेड फ्यूचर में करते हैं तो हमने फ्यूचर के लेवल निकाल के रखे हैं। उससे पहले जरा एक पंद्रह मिनट का चार्ट दिखा दे कि आपको समझ में आएगा एसबीआई के बाद क्या हुआ है इसने यहाँ पर। तो देखेंगे, अगर एसबीआई का चार्ट देखें तो दस बजे के बाद यहाँ से शुरू हुआ था कारोबार, दस सवा दस बजे के बाद उन्होंने जो अनाउंसमेंट, पॉजिटिव अनाउंसमेंट कर दिया, उसके बाद में क्लियर कट एक बाय सिग्नल दिखाया बहुत ऊपर, थोड़ा कंसोलिडेशन, फिर ऊपर गया। तो ये बहुत अच्छा साइन होता है, इस तरह से स्टॉक मार्केट एक मोमेंटम ट्रेड दिखाता है जिससे आपको आगे आने वाले समय में एक क्लियर कट प्रॉफिटेबिलिटी बन सकती है। तो अब वापस चलते हैं वन डे के चार्ट पर और बताएंगे कि आपकी कल की क्या प्रक्रिया हो सकती है। तो दोस्तों, कल का दिन आप मोमेंटम ट्रेड के हिसाब से काम कीजिएगा। अगर मार्केट पॉजिटिव मोमेंटम कर रहा है तो मोमेंटम पॉजिटिव रह सकता है, but keep a very strict trailing loss. हम अपने हिसाब से आपको सलाह करें तो हमारा प्लान ये रहेगा कि कल हम इसको थोड़ा शॉर्ट खेलने की कोशिश करेंगे। मार्केट को करीब करीब 24,230 के आसपास हम यहाँ पर इसको शॉर्ट करने की कोशिश करेंगे। तो इस रेंज में आप शॉर्ट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस क्या रखेंगे, twenty four thousand three, sorry, four hundred thirty के आसपास हम इसका स्टॉप लॉस रखेंगे। तो फोर हंड्रेड सिक्सटी थर्टी ये यहाँ पर आपने स्टॉप लॉस रखा तो 200 पॉइंट के आसपास का आपका स्टॉप लॉस है। टारगेट जो हमारे हिसाब से इसका टारगेट रहेगा वो रहेगा 23,500 सिक्स के आसपास। पर आपको सलाह देंगे कि आप पहले पार्शियल प्रॉफिट यहाँ पर 23,800 के आसपास बुक कर लीजिएगा, फिर ट्रेलिंग लॉस पर, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के बेसिस पर उसको ये प्रॉफिट लेके चले जाइएगा। तो ये हमारी सलाह है आपको निफ्टी और Bank Nifty में, सॉरी Bank Nifty में इस तरह से ट्रेड करने की। थोड़ा कॉशियस रहिए, प्रॉफिट बुक कर लीजिए, और हो सकता है कि जहां पर ये ओवरसोल्ड जोन आ रहा है अभी कंटिन्यूसली दो हफ्ते से चल रहा है, तो थोड़ा सा एक सेलिंग जोन हो सकता है मार्केट में आए। ये लेवल बताए हैं, उस लेवल को आप ध्यान रखिएगा। हो सकता है सुबह मोमेंटम पॉजिटिव खुले पर दोपहर के बाद नेगेटिव व्यू आ जाए। तो इसके चलते हुए थोड़ा सा एक्सपेक्टेशन ये है कि मार्केट नीचे रहेगा, आप चाहें तो उसको यूज कर सकते हैं अपने ट्रेडिंग के बेसिस पर। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आप हमारे चैनल पर सीख पा रहे हैं। अगर कोई भी कमेंट है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिएगा। आरबीआई की policy one more time was very very positive, market outlook के लिए बहुत अच्छी है, और जिस तरह से कमेंट्री आ रही है आगे उसके बाद में लग रहा है कि रिकवरी काफी जल्दी होगी। तो उसके चलते हुए इंडिया क्योंकि डेवलपिंग नेशन है तो इस तरह की रिकवरी बहुत पॉजिटिव मानी जाती है और स्टॉक मार्केट भी उसको पॉजिटिव तरह से दिखेगा। तो लॉन्ग टर्म के लिए हम बुलिश हैं, पर अभी इस हफ्ते हमारा एक्सपेक्टेशन है कि थोड़ा कंसोलिडेशन फेज चलेगा, जिसको आप अपने हिसाब से थोड़ा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और चाहें तो छोटा सा शॉर्ट भी कर सकते हैं with a strict stop loss. दोस्तों based on your Google profile ये चार वीडियोस हमारे को रिकमेंड किए गए यूट्यूब ने, और जो आपके ब्राउजर हिस्ट्री है, जो आपका प्रेफरेंस है, उसके बेसिस पर ये आए हैं। अगर कोई भी वीडियो आपको पसंद नहीं आया है, समझ में नहीं आया, जो आपने नहीं क्लिक किया है, तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि हम आगे फिर उसको फीडबैक को इनकॉर्पोरेट कर सकें। मैं आशा करता हूं दोस्तों आपका दिन मंगलमय रहे, आपका हैप्पी ट्रेडिंग, और आप इस हफ्ते भी पॉजिटिव पैसा कमाएं हमारी सलाह के बेसिस पर और अपने एक्टिव ट्रांजैक्शन के बेसिस पर। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।